जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV India.
Sadguru Designer Wedding Collection, handpicked fabrics and premium brands. Sadguru Store, Nagina Bagh, Ajmer.
आज बात पैन कार्ड और आधार कार्ड से जुड़ी हुई है। अगर आपने अपना आधार कार्ड पैन कार्ड से लिंक नहीं करवाया है तो जल्द करवा लीजिए, क्योंकि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो आपकी जेब पर दस हजार की चपत जुर्माने के रूप में लग सकती है। पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने को लेकर आयकर विभाग लगातार लोगों से समझाइश कर रहा है। इसके साथ ही आयकर विभाग ने इन दोनों महत्वपूर्ण दस्तावेजों को लिंक करने के लिए 31 मार्च 2020 को अंतिम तारीख तय कर दी है। हालांकि इससे पूर्व विभाग अंतिम तारीखों में इजाफा कर चुका है। इसी के साथ अब central board of director tax का एक नियम ऐसे पैन कार्ड धारकों की मुश्किलें बढ़ा सकता है जिन्होंने अब तक अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं करवाया है। CBDT ने कहा कि इस बार पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने की अंतिम तारीख नहीं बढ़ेगी। इसके साथ ही लिंक नहीं करवाने पर आपका पैन कार्ड भी निष्क्रिय हो जाएगा। हालांकि यह फिर भी ऑपरेटिव मोड में रहेगा और अगर इस दौरान कोई अपने कैंसिल पैन कार्ड का इस्तेमाल करता है तो इसे इनकम टैक्स एक्ट की धारा दो सौ बहत्तर बी का उल्लंघन माना जाएगा। इसके साथ ही पैन कार्ड धारक को दस हजार रुपए तक का जुर्माना भी चुकाना पड़ सकता है। आपको बता दें कि आयकर अधिनियम की धारा दो सौ बहत्तर बी उन्नीस सौ इकसठ कहती है कि यदि कोई व्यक्ति धारा एक सौ उनचालीस ए ए के प्रावधानों का पालन नहीं करता तो इस दशा में आयकर अधिकारी यह निर्देश दे सकता है कि ऐसे व्यक्ति से जुर्माने के रूप में दस हजार रुपए का भुगतान लिया जाए। हालांकि CBDT ने ये लिंक प्रक्रिया को पूरी न करने वाले लोगों को राहत भी दी है। यदि ये लोग इस लिंक प्रोसेस को पूरा कर लेते हैं तो यह वापस ऑपरेटिव मोड में आ जाएगा। चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिर आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक कैसे किया जाए। आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक करने की प्रक्रिया बेहद ही आसान है। चंद मिनटों में इसे आप घर बैठे ही लिंक कर सकते हैं। हालांकि कुछ मामलों में लोगों को दिक्कत आ रही है क्योंकि पैन और आधार अगर डिटेल्स अलग-अलग है तो लिंकिंग प्रोसेस आगे नहीं बढ़ेगा। आधार और पैन कार्ड लिंक करने के लिए आयकर विभाग UIDAI से डेटा को मैच करता है और यदि किसी कारण से जानकारी गलत हो जाती है तो लिंकिंग रिक्वेस्ट रिजेक्ट हो जाती है। यह बहुत से मामलों में देखा जाता है। इसमें टैक्स पेयर का नाम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर जैसी जानकारियां पैन और आधार में मैच नहीं करती है। आपको बता दें कि UIDAI ने दिसंबर 2017 से पार्शियल मैचिंग प्रोसेस बंद कर दिया है। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV INDIA के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।